Hello everyone, welcome back to my channel and thanks for watching this video. तो आज हम बात करेंगे इस किट में से Stitch guidefoot के बारे में। देखिए ये वाला, और इस वीडियो में मैं आपको इसका फुल इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ, तो वीडियो को मिस बिल्कुल मत करिएगा। और इस किट का review मैं अपनी पिछली वीडियो में दे चुकी हूँ, आप अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर वीडियो को देख सकते हैं। और सिंगल सिंगल फुट के भी demo मैंने अपने चैनल पर दे रखे हैं, आप जाइए वहाँ पर एक playlist है, वहाँ पर सारे फुट के demo आपको मिल जाएंगे। तो फुट को मैंने बॉक्स में से निकाल लिया है। देखिए कुछ इस तरीके से आपको ये दिखाई देगा। इसमें एक गाइड ट्रे होती है, ये वाली, इसमें लाइनिंग होती है, आपको दिख रही होगी मार्किंग। और इस लाइनिंग का जो गैप होता है, इनमें वन वन एम एम की लाइनिंग में जो गैप है, ये हमारे स्टिच को गाइड करता है। अगर इस लाइन से हमारी स्टिच आउट होती है तो हमें पता लग जाता है कि जो हमारी स्टिच है वो सीधी नहीं आ रही है। और बहुत बारीकी से हमें पास-पास में अगर स्टिच लगानी है तो ये बहुत इम्पोर्टेंट फुट है हमारी Stitching के लिए। तो चलिए इसको मशीन में कर लेते हैं हम इंस्टॉल। और इंस्टॉल करने के लिए जो हमारा प्रेशर फुट लिफ्टर है उसको हम ऊपर की तरफ कर देंगे, फुट को नीचे रखेंगे और फुट लिफ्टर को उसकी फुट के ऊपर रखकर हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से ये मशीन में इंस्टॉल हो चुका है। अब हम फैब्रिक ले लेंगे जिस फैब्रिक पे हमें स्टिच लगानी है। आप इस फुट पर ट्विन नीडल का भी यूज़ कर सकते हैं, उस नीडल से भी आप embroidery वगैरह करनी हो तो इस फुट का यूज़ आप कर सकते हैं। embroidery के लिए जो हमारी सलवार होती है, सलवार का हम जो मोहरी बनाते हैं उसके लिए, या हमें कभी कहीं पर डबल सिलाई लगानी है, टिपल लगानी है, तो ये स्टिच फुट हमारे लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। देखिए आपको दिख रहा होगा इसमें मैंने जहाँ पर नीडल ड्रॉप की है तो वहाँ पर जो है ये स्टार्टिंग की जो लाइन है वहाँ पर मैं इस नीडल को ड्रॉप करूँगी, वहीं पर स्टिच लगाऊंगी। तो आपको ये दिखाई देगा कि जब हम स्टिच करेंगे तो प्रॉपर जो मार्किंग है वहीं पर मार्किंग पर चलेगी और बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में हमारी स्टिच होगी। ये देखिए मैंने जो लास्ट वाला फैब्रिक का कुछ किनार है वो रखा है मैंने सिक्स लाइन पर, और जो नीडल ड्रॉप है वो मेरी है फर्स्ट वाली लाइन पर। मशीन की जो नीडल ड्रॉप हो रही है देखिए जो फर्स्ट वाली लाइन है वहाँ पर नीडल ड्रॉप की हुई है। अब इसी सीधाई में हम इस पर स्टिच कर लेते हैं।
तो कभी भी आपको कपड़ा फोल्ड करना है, सलवार की मोहरी बनानी है, कहीं पर भी आपको डबल सिलाई लगानी है, और अगर आप नॉर्मल फुट से लगाएंगे तो इतनी बारीकी से पास पास में आप सिलाई नहीं लगा सकते नॉर्मल फुट से। हमारी जो स्टिच है वो आउट हो जाती है, टेढ़ी ताड़ी भी हो जाती है। बट आप इस फुट से जो Stitch Guide Foot होता है ये हमारी स्टिच को गाइड करता है कि जो हमारी स्टिच हो रही है बिल्कुल प्रॉपर सीधी लाइन में हो रही है। देखिए मैंने ये सिंगल वाली जो लगाई है आपको दिख रहा होगा बिल्कुल स्ट्रेट, ना यहाँ से कहीं से कम है ना कहीं से भी ज़्यादा है। अब इसी के बगल में मैं आपको बहुत पतली सी बारीक सी सिलाई एक और ला के दिखाती हूँ, जो वन एम एम की सिलाई होगी, मतलब बीच में जो दोनों सिलाइयों के बीच में गैप होगा वो होगा वन एम एम का। जो मैंने पहले नीडल ड्रॉप की थी वो मैंने फर्स्ट वाली लाइन पे की थी, इस बार मैंने सेकंड वाली लाइन पे ड्रॉप की है। तो, तो देखिए कितनी कम गैप में हमने इसमें स्टिच लगाई हुई है। इसमें आप ट्विन नीडल का यूज़ करके embroidery भी कर सकते हैं, सलवार का पोंचा जो होता है मोहरी वो बना सकते हैं। बहुत ही पास पास में आप कम एम एम के गैप में इस फुट की हेल्प से स्टिच लगा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि जो स्टिच होती है बहुत ही स्ट्रेट लाइन में इस स्टिच फुट की हेल्प से हम डाल सकते हैं, इसीलिए इसको stitch foot, stitch guide foot बोला जाता है, क्योंकि ये स्टिच को गाइड करता है बिल्कुल एक्यूरेट लाइन में चलने के लिए। स्टिच के बीच का जो गैप है वो है वन एम एम का। आप इस फुट की हेल्प से two M M, three M M, आपको जितना भी स्टिच के बीच में गैप रखना है आप उतना गैप रख के स्टिच लगा सकते हैं। और इस फुट में आप ट्विन नीडल का भी यूज़ करके embroidery कर सकते हैं। Two M M, three M M, four M M आप तक यूज़ कर सकते हैं इस फुट में आप नीडल। और embroidery के लिए ये फुट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये वाला फुट आपके पास होना ही चाहिए अगर आप Stitching का वर्क करते हैं। वीडियो कैसा लगा, पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और इस फुट के बारे में आपको कुछ पूछना हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे एक नए फुट के demo के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।